हादिया, अदो बच गए क्या? अदेखिये, अदेवर जी आते ही हूंगे टीवी सीरियल्स की हर खबर देगा देश का देवर तमस्कार आप देख रहे हैं सारा देश सौ खबरे और मैं हूँ आपके साथ अरपिता आदिया और मैं हूँ स्वाते नेगी, देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए अगले आदे घंटे बने रहे हैं हमारे साथ मध्यप्रदेश में शिफपूरी में एक साल की बच्ची की जान एक स्टील के मटके में अटक गई तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से स्टील के मटकी में बच्ची का सर फस गया और उसको निकालने के कोशिश की जा रही है बच्ची की सही सलामत बचने के बाद परिवार के लोगों ने रहात की सांस लिए हाथ से के बाद स्लोर ट्रैक के अप और डाउन डोनो ट्रैकों को बंद कर दिया गया है याथ से के बाद धिमेगती की लौकल ट्रेनों पर असर पड़ा है सभी लोकल ट्रैने 30 से 40 मिनट लेट पंजाब के संगरूर जिले में चलती बस में दो लड़कियों के साथ छेरचाड का संसनी खेज वीडियो सामने आया है छेरचाड से परिशान होकर दोनों लड़किया चलती बस से नीचे कूदे चलती बस से कूदने के चलते एक लड़की की मौत हो गई वहीं दूसरी लड़की गंभी रुप से घायल हो गई लड़कियों की पूरी आप भी तीसी स्टी क्यामरे में खैत वारदात में घायल लड़की ने बस कंड़क्टर पर छेड़ चार के दौरान बस नहीं रोकने का आरुप लगाया है वहीं पुलिस का कहना है कि युपती की मौत उसी किला पर वाही की वज़े से की पराचर के हसन में पैसे के लेंदेन को लेकर दोगणों में खुनी संघर्श हो गया वारदात में सरेयाम एक युवक की चाकू गोटकर हत्या कर दी गई हत्या और खुनी संघर्श की पूरी वारदात मौके पर मौझूद एक शक्स नहापने कैमरे में कैत कर ली पुलिस ने आरोपी यूवक को गिरफता कर लिया है पुरित फॉजी के मुताबिक उसके पडोसियों ने सड़क पर अवैद कबजा कर रखा है जिसके शिकायत करने पर पुलिस वाले ने जाच के लिया आये थे पिड़त के मुताबिक कारवाई करने की बजाए पुलिस वालों ने उसे ही पीट दिया पागरा में यमना को गंदगी मुक्त कराने की अपील को लेकर लोगों ने एक अनोखा प्रदर्शन किया बड़ी संख्या में लोग यमना नदी के किनारे पहुँचे और फिर रेच से स्नान किया लोगों का कहना है कि यमना की गंदगी से परियाटकों में शेहर की छवी खराब हो रही है चीन के जियांग, चाउशान, इंटरनेशन एरपोर्ट पर भारी बारिश के बीच एक एरलाइंस पर बिचली गिर गई तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि तिक तरह से आसमार से बिचली फ्रेइन की उपर गिरती है रहात की बात ये रही कि जानमाल का कोई नुकसान नहीं हुआ चीन के तियांटाई शेहर में सीमेन से भरा एक ट्रॉक सड़क पर अचानक बने गड़े में गिर जाता है हाथ से में ट्राइवर किसी तरह बच निकलने में काम्याब हो गया याला कि उसे हलकी चोटे आईगे शुलंका के हमर चोटा में एक हाथी का बच्चा एक गड़े में गिर गया हाथी के बच्चे को बचाने के लिए बचावदल कुकड़े मश्रक करने पड़ी काफी कोशिशों के बच्चे को गड़े से निकाला जा सका इराक के फलूजा शेहर को आईएस आईएस के कबजे से छुडाने के लिए राकी सेना ने पूरे शेहर को घेल लिया है सेना और आतंकियों के बीच लगातार गोरी बारी जारी है सेना के मताबिक उसने श्रहर कासी की सिदी इलाका आईएस के कबजे से छड़ा लिया है और जल्दी पूरे श्रहर परिराकी सेना का डियन तरण होगा साथी लूट की रकम भी परामत कर ली गई है पूरी वारदात के पीछे गैस एजनसी में काम करने वाले ड्राइवर का हाथ था जिसने गैस एजनसी से कैश ले जाने की खबर अपने सगे भाई को दे थी नौर्ट्वेस दिली की जहांगीर पूरी में एक यूफ्टी को बच्ची समय तगवा कर 11 दिनों तक्रीप करने का मामला सामने आया रेप का आरोप यूफ्टी के पडोस पही रहने वाली यूवक पर लगा है और उसकी भाई पर लगा है यूफ्टी का आरोप है कि उसे किराय के कमरे में क्याद करके रखा गया था जहां धाई साल की उसकी बच्ची की गर्दन पर चाकू रखकर दोनों से रेप करते थे वुलस ने आरोपियों को गिरफतार कर लिया है विली के वजीरबाद लाके में एक ट्रॉक और आटो की टक्कर का हाथ सा सामने आया है बताया जा रहा है कि हाथ से में तीन लोग बुरी तरह से घायल हो गए पश्रम बंगाल के हावडा में ही चौती ग्लास में पढ़ने वाली चाप्रा के साथ रेप का मामला सामने आया है आरोपी को स्थानिये लोगों ने पुलिस के हवाले कर दिया है यूपी के कानपूर में घर से एक युवक और विफायता के शौप बरामत किये गया पुलिस को दोनों के बीच प्रेम संबंद का अन्दीशा है यूपी के कानपूर में बे मौसम बारिश और आर्थिक तंगी के चलते राधे शाम न्याम के एक किसान ने खुद कुशी कर लिए इमरे तकिस्तान पर करीब धाई लाग रुपी का गर्स था जिडियो की विधान पाशर हीरा प्रसाद, बिंद और उनके दो रिष्टेदारों पर एक महला प्रत्याशी से मार पीट और छिरखाने का केस तरज गया गौरतला भैकिस से पहले भी हीरा प्रत्याशी को जान से मारने के धंकी देने का आ रोप लगा था बिहार के पूर्या में अप राधियों ने घर में घुसकर एक ठेकेदार की गोली मार कर हत्या कर दी में तक जमशीद मुंबई में सर्याफ की ठेकेदारी करता था आरोपे की साथ से आठ अप राधियों ने घर में घुसकर इस वाधात को अंजाम दिया बिहार के चप्रा में अपराधियों ने एक वेवसाई की गोली मार कर हत्या कर दी, पुलिस वेवसाई की सहाया कोहरासफ में लेकर पुछ ताच कर रही है जैपुर में नौकरी ने मालकिन की लौकर ने मालकिन की हाथ पैर बांद कर वहरा में सहत्या कर दी और घर से जूलरी और नगती लेकर फरार हो गया महिला का शौब बासुन से परामत किया गया है फिरोजाबाद में एक महिला के साथ घर में घुसकर छेड़चाड का मामले सामने आया है महिला ने जब छेड़चाड का विरोध किया तो दबंगो ने महिला और उसके घरवालों को जम कर पीटा मामले में पांच लोगों के खिलाफ पहरीर दी गई है यूपी के कानपूर में बिजली के पोल अचान अकरेंट ले आने से एक यूवा की मौत होगे घर्टना की वक्त तेतिस साल का जश्र वास्तो एक पर्थलोजी सेंटर के बाहर एंबुलिंस की सफाई कर रहा था आगरा में कलेक्टरेट परीसर में होमगाड और महिलाओं ने जेब कत्रे की जम कर पिटाई की तरसल महिलाओं की समस्याओं का ग्यापन देते समय जेब कत्रे ने होमगाड के जेब कार्टिंग कोशिश की जिसे महिलाओं ने देख लिया था मेकिन इंडिया प्रोग्राम के नाम पर हजारों युवाओं को नौकरी देने का जासा देने वाले तीन ठगों को फरीदाबाद पुलिस ने ग्रफ़तार किया पुलिस नारूपियों के कब्जे से भारी मात्रम में चेक और अन्य दस्तावीज परामत किये है पाकिस्तान की कब्जे वाले कश्मीर का एक ऐसा वीडियो लिखाया है जिसमें साफ दिखाया है कि किस तरह से वहाँ पर आतंकियों को ट्रेनिंग के कैम चलाए जा रहे है पाकिस्तान की सिलामाबाद हाई पाक सरकार को भी नोटिस दिया है जिसमें आतंकियों के द्वार अस्तिमाल की गई बूर्ट की जाज के लिए कवनिशन बनाने की अपील की गई हाई कोट ने ट्राइल कोट में भी केस रिकॉर्ड की रिपोर्ट मांगी है यही नहीं आई बिरोष्ट के कॉमेडियन तन में भटकी सचेन और लता के खिलाफ की गई आपतर चिनक टिपड़ी के खिलाफ मामला तूल पकड़ता जा रहा है उनके टिपड़ी से नाराज होकर MNS ने पुलिस में उनके खिलाफ शिकाइद दर्च कराई है यही नहीं आई बिरोष्ट सेवन पर MNS ने ताम है खोपकर ने कहा है कि जहां भी तन में दिखाई देंगे वो पिटेंगे वाई शुफ सेना और बीजेपी ने भी तन में के खिलाफ करवाई की मांग की उत्राखन में मौसम विभाग नगले 48 गंटे में भारी बारिश के चेतावनी जारी की है राजे के सभी 13 जिलों में लड़ जारी कर दिया गया है उत्राखन में बारिश और तूफान के चलते आज सेना और वायू सेना के अधिकारियों की मौझूद्गी में आपदा से जुड़े सभी वे भागों की बैठक बुला कर तयारी को जाय से लिया जाएगा उत्राखन में बादल फटने के बार बेघर हुई लोगों का गुस्सा भरता जा रहा है सरकारी बद इंतजामी से परिशान लोगों ने हाल जानने आए अधिकारों की प्ताई भी कर दी लोगों को आरोप है कि आबदा के चार दिन बाद तक कोई उनका हाल पूशने नहीं आया और उनके बच्चे भूप से बेहाल हो गए है यही नहीं गुस्सा है लोगों ने चार धाम यात्रामार को भी जाम कर दिया बतादेगी अजय गंगवार को पूर प्रधान मंत्री नहरू की पेस्बूप पर तारीफ करने के बाद राजे सरकार ने बढ़वानी के कलेक्टर पद से हटा कर भूपाल में मंत्राल में उपसचप बना दिया था पाकिस्तान की वस्थापेत शात्रा मर्शल मामले में आईबिन सेवन की खबर का असर हुआ आईबिन सेवन पर खबर दिखाया जाने के बाद विदेश मंत्री सुष्मा स्वराज ने भरोसा दिलाया है कि मशल का अध्मिशन मेटिकल में हो जाएगा चुनादरी जल प्रपात का एक पर पिकनिक मनाने गए दो चातर फोटो के 34 समय फिसल कर गहरी जीन में गिरकर डूब गए गोता खोरों की मदद से डूबे होए चातरों की तलाश की जा रही है दोनों चातर बीएचियो के एमबिया फाइनल एर एक स्टूडेंट है जिन में से एक हैदराबाद का तो दूसरा दिली कर रहने वाला है आटियाई में हुए एक खुलासे ने हरकम वज़ा दिया है खुलासे के मताबिक ब्लड ट्रांस्टूजन के वज़े से पूरे देश में 2234 मरीजों को HIV ट्रांस्मिशन के मामले सामने आए है और में सबसे आगे उत्तर प्रदेश है दूसरे नमबर पर गुजराद तीसरे पर महराश्ट और चौथे नमबर पर दिल्ली है दसर ब्लड बैंक में खूँ जमाखून को कई बार बिना जार्च की ही ज़रतमन को देने की है चाहिए वी वाइरस फैल रहा है सरकार ने पूरे मामले के जार्च के आदिश दे दिये है रेल मंत्री सुरेश प्रभू ने प मिल्स मिल्स के पास होगा जिसमें परेल जाने वाले लोगों को दोनों तरह से उतरने में आफान होगी अधनान सामे के बाद अब गायका और अभिनेतरी सल्मा आगा को सरकार ने लाइफ टाइम वीजा देने का पैसा कर लिया है अब वो जब चाहे भारत आ सकेंगी सल्मा पाकिस्तान के प्रदान नवास शरीफ ने प्याम मोदी को फोन किया टेलीफोन पर बातचीत के दौरां मोदी ने शरीफ के जल्ड सुर्फ होने की काम ना की राजसभा के लिए मुसलमानों को टिकट ना दिये जाने पर आरजडी में बवाल बढ गया है आरजडी नेता मुलानी लालू को चारा खुटाली में क्लीन चिर्द ला सकते हैं तो ठीक है नहीं तो लालू ना इधर के रहेंगे और ना उधर के गौरतलब है कि अभी तक जिन उमीद्वारों के नामों का एलान हुआ है या पर नामांकन भरा गया है उनमें सिर्फ बीजेपी की ही दो मुसलिम उमीद्वार है एक मुपतार अब्बास नकवी और दूसरे एमजेग पर वहें बिहार से लालू की बेटी मीसा और रामजेठ मलानी ने आरजडी से परचा दाखिल किया तो जेडी उसे शरद्यादर ने नामंकन भरा वहें यूपी से कॉंगरेस ने दा कबिल सिबल और पंजाब से अंबेका सोनी ने परचा भरा समाजवादी पार्टी की राश्ट्री लोगदल के मुख्या अजीठ सिंग ने से नजदीकी पर शुपाल यादो और रामगुपाल यादो में मदभेद दिखाई पर रहे हैं उनसे किसी भी दल को समझ ओता नहीं करना चाहिए इस बिश दिल्ली पुलिस कमेशनर ने भी अफ्रीकी मूल के लोगों के डेलिगेशन से मुलाकात की दिले में अफरीकी नागरेकों पर हुए हमले के विरोध में अफरीकन छात्रों ने दिले के जंतरमंजर पर विरोध प्रदर्शन किया विरोध द्राइवर के मताबिक जब उसने टेक्सी में चार से जाधा लोगों को बैठाने समना किया तो उसकी बुरी तरह पिटाई कर दी गई ड्राइवर अस्पताल में लाच चल रहा है उनला ड्राइवर का आरूप है कि 6 अफरीकी मूल की लोगों ने उस पर हमला किया पुनिस ने एक महिला को पकड़ा है जबकि बाखी 5 लोग फरार हो गए है जाज में पता चला है कि ये महिला रावन्दा मूल की है खरियाना में 5 जून से होने वाले जाट आंदोलन को देखते हुए जीन्द में धारा 144 लागू कर दी गई है अगले 2 महिने तक ये धारा लागू रहीगी साधी प्रशास्तन ने 29 बड़े खापनेताओं और जाटनेताओं के खिलाफ रोडिस भी जारी किया है जाट आरक्षन की आंदोलन की चेतावने के बाद रोटक की डीप्टी कमिशनर ने पुलिस और सेना के अधिकारियों को आंदोलन कारियों से ने पटने के दिर्शा निर्देश दिये बेठा के दौरान रोटक के स्पी शशांकानन ने रबर बुलिट, प्लास्टिक बुलिट और आंसू गैस के इस्तिमाल की जान करे दी किरिट सुमया ने इदी को वाज़ा के मामले की जाज करने के लिए लेटर भी लिखा है वही कॉंग्रेस ने नारोप उपर कहा कि किरिट सुमया की सुब्रमनेम स्वामी से प्रतियों गिता चल रही है, वो कुछ भी कह सकते है शतिजगर के कॉंग्रेस विधायक अमरजीत को एक महिला कलेक्टर को हिरोईन कहना भारी पड़ गया इस बयान से नाराज कुछ लोगों ने थाने में विधायक के खिलाफ शुकायत की लेकिन बता दे कि अमरजीत ने कहा था कि हमारी कलेक्टर हिरोईन है, सुन्दर है, लेकिन काम नहीं करते दिले में बिजेपी कारकरताओं ने इस उमबा को कॉंग्रिस सद्धिक्ष सुन्या गांधी के खिलाफ जमकर दुरोफ प्रदूर्शन किया, बिजेपी का आरोप है कि कॉंग्रिस ने बतला हाउस एंकाउंटर को फरजी बताया था बिजेपी के मताबिक आई-स-ाई-स के वीडियो से साफ हो गया है कि बतला हाउस एंकाउंटर से भागा यूवा कब आई-स का आतन की बन गया है ऐसे में सुन्या गांधी को देश से माफिवांगी चाहिए कॉंग्रिस ने गांधी आज व्राइबर रेली के दोरे पर जाएंगी वहां सुन्या गांधी एक नगर पंचायत भवन का उद्गार्टन करेंगी साफीक सड़क का सिला नियास भी करेंगी सुपर स्टार हीरोज के साथ काम करने वाली सुनाक्षी से इन्हा अपनी आने वाली फिल्म नूर में किसी नए चहरे के साथ रोमांस करती नजर आएंगी अभी सुनाक्षी फिल्म फोर्स टू की शोटिंग कर रही है सनी लिओनी अब अरबास खान के साथ परदे पर अपना जलबा बिखे रेंगी दोनों के आने वाली फिल्म का नाम तेरा इंतजार है सुल्तान में सल्मान खान दमदार रूप में दिखाए देंगे सल्मान खान की ये फिल्म इद की मौके पर रिलीस होगी और फिल्म में पहली बार सलमान के साथ अनुशका शर्मा दिखाई दिंगी प्रतेश देश्मुक और नर्गर स्वाकरी की नई फिल्म बैंजो का नया टीजर लॉंच हो गया है रवी जाधव की निरलेशन में बनी एक ज्रामा फिल्म है जापान के होकाईदो में एक साथ साल के बच्चे को होजने के लिए स्थानी प्रशासन जी तोर कोशिश कर रहा है बच्चे की माता पिता ने उससे नाराज होकर जंदों के पास काज से बाहा निकाल दिया था जिसके बाद से वो लापता है वाइट हाउस पूरी तरह से चाबनी में बदल गया है दरसल एक महिला ने वाइट हाउस के लॉन में कुछ फिक दिया था जिसके बाद सुरक्षबलों ने वाइट हाउस को घेल लिया और सर्च ऑपरेशन चलाया इंग्लैंड के ब्रोकवर्थ में एक अनूठी प्रत्योकिता देखने को मिले जिसमें लोग पहारी से चीज़े नीचे तेखते हैं फिर लुड़कते हुए उसे पकड़ने के लिए नीचे आते हैं प्रत्योकिता में सैक्रों लोगों ने हिस्सा लिया